हेलो एवरीबॉडी, आज की क्लास में कुछ नया बताने जा रही हूँ। जैसे आप देख रहे हैं व्यू में जा रहे हैं हम, लार्ज आइकन, स्मॉल आइकन, बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आ रहे हैं। तो स्क्रीन पे जो आपको छोटे छोटे आइकन्स दिखाई दे रहे हैं, इसको कैसे लार्ज कर सकते हैं, तो आपको स्क्रीन पे राइट क्लिक करना है, व्यू में जाना है और यहाँ पे लार्ज, मीडियम, स्मॉल आइकन आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि आइकन्स आपका स्मॉल मीडियम हो जा रहे हैं, ठीक है। इस तरह से बहुत सारे शॉर्ट बाय में अगर देखते हैं तो शॉर्ट बाय में नेम, ये जो आपको आइकन्स दिख रहे हैं इसको क्या असेंडिंग ऑर्डर मतलब एबीसीडी में शॉर्ट करना है, साइज के अकॉर्डिंग शॉर्ट करना है या जिस डेट में आप मॉडिफाइड किए हैं उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ से हम एक सिलेक्ट कर लेते हैं शॉर्ट बाय में जाकर नेम, साइज, आइटम टाइप और डाटा मॉडिफाइड में देखकर, ठीक है। ये आइकन को सिलेक्ट करने के लिए होता है। फिर आपका थर्ड ऑप्शन देख रहे हैं आप रिफ्रेश, फिर आपका है नेक्स्ट desktop बैकग्राउंड अगर आपको चेंज करना है तो, है ना। तो इस तरह से कर सकते हैं। ग्राफिक प्रॉपर्टीज़ में कभी मैं फिर आपको बताऊंगी ग्राफिक प्रॉपर्टीज़ के बारे में, ठीक है। आ, आगे चलते हैं। हमने देखा था ग्राफिक प्रॉपर्टीज़। अब ग्राफिक ऑप्शंस में ये भी आ, मैं आपको नेक्स्ट क्लास में आपको इसके बारे में बताऊंगी। तो ग्राफिक प्रॉपर्टीज़, ग्राफिक ऑप्शन आपको नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। यहाँ पे आप जब न्यू ऑप्शन देख रहे हैं, राइट क्लिक जैसे स्क्रीन पे करते हैं न्यू, न्यू में क्या है कि आप नया फोल्डर बना सकते हैं, नया एप्लीकेशन आप ले सकते हैं, ठीक है। फिर से मैं आपको बता देती हूँ, स्क्रीन पर आ जाइए। इस जो आप ब्लैंक स्क्रीन देख रहे हैं वहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद फिर आपको न्यू ऑप्शन में जाना है। देखिए न्यू ऑप्शन में चले गए और उसके बाद फोल्डर कोई भी एक सिलेक्ट कर लीजिए। फोल्डर पे सिलेक्ट करते हैं अभी हम, ठीक है। और यहाँ पर आप जो भी फोल्डर का नाम देना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग कोई भी नाम आप दे सकते हैं। तो हमने यहाँ पे टाइप कर लिया मोटो और ये हमारा फोल्डर बनके तैयार हो गया। तो नया कोई भी एप्लीकेशन फोल्डर अगर आपको बनाना हो तो इस तरह से हम करते हैं। उसके बाद स्क्रीन रिसोल्यूशन, जो स्क्रीन आपका है उसका रिसोल्यूशन अगर आपको बढ़ाना है, घटाना है, मैक्सिमाइज मिनिमाइज करनी है तो यहाँ से हम बढ़ा घटा सकते हैं, ठीक है। तो इसे कोई छेड़छाड़ नहीं कीजिएगा, ठीक है। ये आपको बस नॉलेज के लिए ज़रूरी था। आगे यहाँ से कैंसिल कर देते हैं, राइट क्लिक, गैजेट। तो गैजेट आप देखते हैं हमारे स्क्रीन के राइट साइड में बहुत सारे क्लॉक हैं और भी गैजेट्स हैं, जैसे आप कैलेंडर ले सकते हैं, पिक्चर पजल्स ले सकते हैं, वेदर ले सकते हैं, करेंसी ले सकते हैं, सीपीयू मीटर, ये सब जो गैजेट्स हैं आप desktop screen पर सेट कर सकते हैं। यहाँ से क्लोज कर देते हैं इसको फिर। और फिर अब लास्टली आपको तो मैंने बताया ही था पिछले क्लास में कि हम कैसे desktop बैकग्राउंड चेंज करते हैं पर्सनलाइज ऑप्शंस में जाकर, ठीक है। धन्यवाद।